Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Toru Dutt की biography के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। Toru Dutt एक पोएट, नोवेलिस्ट, बंगाली राइटर और ट्रांसलेटर और फर्स्ट इंडियन पोएटिस्ट थी जिन्होंने इंग्लिश और फ्रेंच में कई वर्क्स कंपोज किए। उन्हें डेरोजियो, मनमोहन घोष और सरोजनी नायडू के साथ-साथ एंग्लो इंडियन लिटरेचर का फाउंडिंग फिगर माना जाता है। उस समय जब इंडियन राइटर्स को englishliterature में क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ रहा था, दत्त के वर्क्स ना सिर्फ अप्रिशिएट किए जाते थे बल्कि रिपब्लिश भी हुए। तोरुलता दत्त का जन्म 4 मार्च 1856 में कोलकाता की एक वेल्दी फैमिली में हुआ था। तोरू अपने माता-पिता शत्रमोनी दत्त और गोविंद चंद्र दत्त की सबसे छोटी बेटी थी। इनके पिता गोविंद प्रसिद्ध लिंग्विस्ट थे, यानी जो एक से ज़्यादा लैंग्वेज बोल सके। इनकी माँ भी एक इंटेलिजेंट वुमेन थी जिनका लिटरेचर के प्रति झुकाव था। और इनके तीन बच्चे हुए, अब्जू, आरू और तोरू, जिनकी पढ़ाई पहले घर पर ही प्राइवेट इंग्लिश ट्यूटर्स के द्वारा हुई। 1862 में जब तोरू 6 साल की थी, इनका परिवार हिंदुइज्म से क्रिश्चियनिटी में तब्दील हो गया और इसके 3 साल बाद ही जो इनका सबसे बड़ा बेटा था अब्जू, वो 14 साल की उम्र में गुजर गया। इससे बहुत आहत होकर इनकी फैमिली ने अपना घर छोड़ दिया और 1869 में यूरोप में सेटल होने के लिए निकल पड़े। वे लोग फ्रांस भी गए, जहां आरू और तोरू ने कुछ महीनों के लिए एक फ्रेंच स्कूल अटेंड किया। उन दोनों ने फ्रेंच सीखी और 1870 में इंग्लैंड आने से पहले पेरिस और बुलानिया में समय बिताया। फ्रेंच लैंग्वेज और लिटरेचर की पढ़ाई के साथ ही इन दोनों ने फ्रेंच पोएट्री को इंग्लिश में ट्रांसलेट करना शुरू किया। 1871 में वे कैम्ब्रिज भी आए और उसके बाद सितंबर 1873 में दोनों बेटियों की बिगड़ती हालत के कारण फैमिली को वापस कलकत्ता आना पड़ा। ये सुनहरे 4 साल जो उन्होंने अब्रॉड में बिताए, इनकी याद के कारण और लोनलीनेस यानी अकेलेपन की वजह से दोनों बहनों ने उसके अकॉर्डिंग लिखना शुरू किया। जबकि 1873 में तोरू की बड़ी बहन आरू 23 साल की उम्र में गुजर गई और इस सदमे से निकलने के लिए तोरू ने फिर किताबों का ही सहारा लिया और नई उग्रता या प्रबलता के साथ लिखना शुरू किया।
और अगले तीन साल में उनके पास पोएट्री और प्रोज के कई कलेक्शंस हो गए। मार्च 1874 से मार्च 1877 के बीच रेगुलरली द बंगाल मैगजीन और द कैलकाटा रिव्यू में तोरू की फ्रेंच पोएट्री की इंग्लिश ट्रांसलेशन पब्लिश हुई। इसके अलावा तोरू ने एन यूरेशियन पोएट और फ्रेंच रोमांटिक पोएट्स पर 1874 में दो एस्से भी लिखे और दो पॉलिटिकल स्पीच को भी ट्रांसलेट किया। तोरू फ्रेंच राइटर क्लैरिजी बेडर की book women in ancient India भी ट्रांसलेट करना चाहती थी, लेकिन उनके बिगड़ते स्वास्थ्य के कारण ये नहीं हो सका। उनकी लिटरेरी एक्टिविटीज़ की जो इंटेंसिटी थी इस समय और उनके लेटर जो मैरी मार्टिन को उन्होंने दिए, जिसमें अर्जेंसी दिखती है, इससे ये पता चलता है कि उन्हें अपनी मौत का अंदेशा हो गया था। और ये सही भी हुआ और तोरू 30 अगस्त 1877 को ट्यूबरकुलोसिस के कारण मर गई। एकमात्र वर्क जो उनके जीते जी पब्लिश हुआ था, वो था a sheaf gleaned in French fields, जो कि 1875 में पब्लिश हुआ। ये फ्रेंच पोएट्री का इंग्लिश ट्रांसलेशन था, जिसमें 160 फ्रेंच लिरिक्स को ट्रांसलेट किया गया था, जिसके लिए एडमंड गूस का एप्रिशिएटिव रिव्यू तोरू ने पढ़ा। तोरू ने अपना इकलौता English novel Bianca the young Spanish maiden भी अधूरा छोड़ दिया, जिसे द बंगाल मैगजीन में बाद में सीरियली पब्लिश किया गया। तोरू का French novel Le Journal de Mademoiselle भी 1879 में फ्रांस में पब्लिश हुआ था और तोरू की ओरिजिनल पोएम्स, पोएटिक ट्रांसक्रिएशन और संस्कृत लिटरेचर का रूपांतरण, इसके अलावा बंगाली कहानियाँ 1882 में पब्लिश की गई तोरू की लाइफ और उनके वर्क्स के संस्मरण में। तो ये थी Toru Dutt की biography. आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.